Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Rama kaushal. देखिए आज आपको ये लेडीज़ cardigan मैं बना रही हूँ कि जो बाजू की लेंथ है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये 18 इंच रखी है, ठीक है। तो आप अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग इसको यहाँ से लेकर यहाँ तक रख लीजिए, ठीक है। उसके बाद जो हम यहाँ पर cutting करते हैं तो वो आज मैं आपको बताऊंगी कि हम यहाँ पर cutting जो है वो किस अकॉर्डिंग करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपके जो आपने cardigan बनाई है उसमें आपने cutting 6 4 3 2 1 की की है तो ये आपके बाजू में भी cutting ऐसी ही होगी, ठीक है। आप इसमें 6 4 3 2 और 2, इसमें हम एक नहीं कटाएंगे, हम इसके बाद 2 2 करते हुए जो है अपना थोड़ा सा यहाँ तक 2 या 2.5 इंच तक इसको ऊपर बना लेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जो मेरे इसमें स्टिचेस हैं वो 106 स्टिचेस जो है मैंने इसमें रखे हुए हैं। और वो जो 100 स्टिच है ये आपके साइज़ के ऊपर डिपेंड है, आप कौन से साइज़ का बना रहे हो, small, medium, large, XL, double XL. तो मैं ये एक्सेल साइज़ का बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर जो है 106 स्टिचेस रखे हैं, ठीक है। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं यहाँ से बनाना। तो उससे पहले फ्रेंड्स, आज जो मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फ्रेंड्स, आप वीडियोस तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। तो देखिए स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर हमारी जो इसके शोल्डर cutting है वो मैंने 6 4 3 2 इस तरह से की हुई है एक, ठीक है। तो मैं अपनी बाजू में भी इसी तरफ से cutting करूंगी। सबसे पहले मैं यहाँ पर देखिए 6 घर कटाऊंगी अपने, ये देखिए 1, 2, 3, 4, 5 और ये 6। और जो आप ये कटाएंगे तो इसमें अपना हाथ थोड़ा लूज ही रखना, ज़्यादा टाइट मत रखना इसमें हाथ, नहीं तो स्टिच काफ़ी टाइट आते हैं, ठीक है। आप इसको थोड़ा सा लूज घटाइए यहाँ से। अब मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक जो मैंने ये सीधा सीधा बुना है उसको बना लेती हूँ यहाँ तक। तो उल्टी सिलाई में भी हम 6 घर ही घटाएंगे, ठीक है। तो पहले मैं इसको अपनी पूरी सिलाई जो है ये कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये मेरी उल्टी सिलाई कंप्लीट हो गई है। तो हम उल्टी साइड से उल्टे में कटाएंगे और सीधी साइड से सीधे में कटाएंगे, ठीक है। तो ये भी हमने ऐसे ही कटाना है। देखिए यहाँ पे 1, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब मैं इसको पूरी सिलाई को जो है अपने उल्टा बना लूँगी। और आपका जैसी भी सिलाई है, आपका डिज़ाइन बना है, आप डिज़ाइन निकालिए, आपका सीधा उल्टा है सीधा उल्टा, जैसे भी आपका डिज़ाइन है आप उस हिसाब से इस सिलाई को बना लीजिए। तो देखिए उल्टी सिलाई बुनते हुए मैं यहाँ पर आ गई हूँ। तो ये लास्ट वाला स्टिच है, ये मुझे ऐसे उतारना है, ठीक है, ये मैं बुनूँगी नहीं। अब मुझे अपने चार घर जो है वो कटाने हैं। तो देखिए जो हमने ये स्टिच पहला बुना नहीं है, इसके अंदर से ये स्टिच हमने ऐसे निकाल देना है, ऐसे। इससे क्या होता है, हमारा जो हम यहाँ से जो कटिंग करते हैं वो उबड़ खाबड़ नहीं आती, बिल्कुल स्मूथ कटिंग हमारी यहाँ से आएगी, ठीक है। अगर आप इस तरीके से करते हैं तो एक तो हमारा यहाँ पर घट गया। अब ये देखिए दो, तीन और ये चार, ठीक है। अब मैं इसको दोबारा से सीधा बनाते हुए जाऊंगी।
तो देखिए आप जो है कार्डिगन बना रहे हो, जेंट्स sweater बना रहे हो या बच्चों का सेट बना रहे हो, किसी भी चीज़ में आप जो है इस तरह से armhole cutting कर रहे हो तो सब में कटिंग ऐसे ही होगी, ठीक है। लेकिन घर का फ़र्क हो जाएगा। अगर आप मीडियम स्मॉल साइज़ कर रहे हो तो आप चार तीन दो एक इस तरह से कीजिए। अगर आप लार्ज कर रहे हो तो पाँच चार तीन दो एक ऐसे कीजिए। और अगर आप एक्सल डबल एक्सल कर रहे हो तो छः चार तीन दो एक इस तरह से आप जो है अपनी वो कटिंग कर सकते हो। आप इतने कटिंग में कंफ्यूज नहीं होना है फ्रेंड्स। देखिए मैंने अपने चैनल पर पहले भी दो वीडियो डाली हुई है जिसमें मैंने जेंट्स के लिए अलग फुल मेजरमेंट डाला हुआ है और लेडीज़ के लिए फुल मेजरमेंट की अलग वीडियो बनाई हुई है, ठीक है। आप मेरी वीडियो वहाँ से जाकर वो देख सकते हैं और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उन वीडियो के लिंक दे दूँगी, ठीक है। उसकी, उसको देखने से आपका, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। और इसकी जितनी भी वीडियो है, ये मैं कार्डिगन बना रही हूँ, इसकी जितनी भी वीडियो है ये सारी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर जो है सारी वीडियो जो है मेरी इसके बारे में देख सकते हैं, ठीक है।
अब मैं लास्ट पे यहाँ आ गई हूँ तो मैं इस घर को अब नहीं बनाऊँगी, इसे ऐसे ही उतार दूँगी। ठीक है, आपको हर बार ऐसे ही करना है, चाहे आप उल्टी साइड से बना रहे हैं, चाहे आप सीधी साइड से बना रहे हैं।
तो अब देखिए यहाँ दोबारा से जैसे मैंने पहले घटाया वैसे ही मैं घटाऊंगी। ये जो देखिए स्टिच है ये मैंने दूसरे स्टिच के अंदर से इस तरह से घटाना है अपना स्टार्टिंग का, ठीक है। तो ये मेरा एक हो गया, उसके बाद दो, तीन और ये चार।
तो देखिए इस तरह से मैंने चार घटा दिए, इसके बाद मैं तीन घटाऊंगी, फिर मैं दो घटाऊंगी। तो दो घटाने के बाद मैं आपको फिर दोबारा से दिखाती हूँ। तो देखिए अब हम दो दो करके भी कैसे घटाएंगे, जैसे हमने अपने सारे घर घटाए हैं वैसे ही हम हर सिलाई में अपने दो दो घर घटाएंगे। ठीक है, तो ये दो इंच तक मुझे अपना बना लेना है और उसके बाद दो इंच के बाद हम देखेंगे कि हमारे ऊपर कितने घर बचते हैं। अगर हमारे घर ऊपर ज़्यादा बच रहे हैं तो हम इसको ढाई इंच तक भी बना सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसको अब सारा कटा देती हूँ, सारा बना लेती हूँ मैं इसको ऊपर तक, फिर आपसे फिर बताती हूँ आपको। तो देखिए ये जो मेरी कटिंग है यहाँ से दो से ढाई इंच, दो इंच जो है मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर ली है और मेरे यहाँ पर जो है फोर्टी एट स्टिचेज जो है आ चुके हैं। ठीक है, तो मेरा तो ये सीधा सीधा है, अगर आपका डिज़ाइन ये पूरा नहीं हो रहा है तो आप इसको ढाई इंच तक भी बना सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये देखिए इसकी कटिंग कितनी साफ़ सुथरी और कितनी बढ़िया आई है, ये देखिए इस तरह से। अब मैं इसे यहाँ से जो है वो एक साथ सारे स्टिच जो है वो घटा दूंगी। ये देखिए ऐसे हमने इसे घटाना है इसके ऊपर से, ये देखिए ऐसे। तो इस तरह से मैं अपने सारे स्टिच जो है वो इसमें घटा लूँगी। तो ये देखिए ये मैंने पूरी घटा दी है और ये मेरे घटा के इस तरह से, ये देखिए कितनी बढ़िया इसकी शेप आई है। ये देखिए ऐसे, ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स की शेप कितनी अच्छी आई है। तो इस तरह से आप अपने कार्डिगन की जो कटिंग है वो इस तरह से कीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।